Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो गाइज़ आज का हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ में अगर आपको पीजी में एडमिशन लेना है, चाहे वो यूनिवर्सिटी के कैंपस में, चाहे यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड किसी भी कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है, तो उससे पहले आपको वेब पंजीकरण या फिर Web Registration कराना होता है, जो कि अनिवार्य है। ठीक है, अगर ये नहीं होगा तो आप लोग किसी भी कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी के कैंपस में एडमिशन नहीं ले पाओगे। तो सिंपल सा पहले तो ये बात होगी, आप लोगों को वेब पंजीकरण कराना अनिवार्य है। ठीक है, तो आप लोगों को ये बताना था जो पीजी फर्स्ट ईयर में एडमिशन या फिर रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, स्टार्ट हो चुके हैं आप लोगों के रजिस्ट्रेशन होना। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको किस तरह से अपना वेब पंजीकरण या फिर Web Registration करना है। ठीक है जी, तो यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर अभी एम एड और एल एल एम इनके रजिस्ट्रेशन जो होते हैं वो अलग से होंगे। यहाँ पर इनके अलावा जो भी कोर्सेज रहेंगे पीजी के, उन सभी के Web Registration आप लोग कर सकते हो। इन कोर्सेज के लिए मे भी अभी अलग से लिंक या पोर्टल ऑन होगा, देन जाकर आप लोगों के ये रजिस्ट्रेशन हो पाएंगे एम एड और एल एल एम के लिए। जैसे कि फोर्थ सेमेस्टर बी एड का रिजल्ट आएगा, उसके बाद एम एड के स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, और B A L L B last six semester का रिजल्ट आने के बाद एल एल एम के भी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे इस तरह से। तो जैसे भी होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा अपने चैनल के माध्यम से या फिर अपने Main Telegram group के थ्रू। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप के लिंक है, आप लोग उन ग्रुप से जुड़ जाना, क्योंकि Web Registration के बाद आप लोग एडमिशन लोगे और उसके बाद एग्ज़ाम दोगे और दो साल इस यूनिवर्सिटी से कनेक्ट रहोगे, तो आपको ज़रूरत होगी इन्फॉर्मेशन की, जानकारी की कब क्या चीज़ हो रही है। तो उसके लिए मैं अपने टेलीग्राम पर सारी चीज़ें पता बताता रहता हूँ काफ़ी स्टूडेंट्स को, तो आप लोग भी चैनल से, टेलीग्राम ग्रुप या फिर चैनल से जुड़ सकते हो। ठीक है जी, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को पीजी का रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को किस तरह से अपना वेब पंजीकरण या फिर Web Registration करना है। तो सबसे पहले आपको गूगल पे आ जाना है और सर्च करना RMPSSU। ठीक है, उसके बाद आपको फर्स्ट जो लिंक मिलेगा वो मिलेगा RMPSU की ऑफिशियल वेबसाइट का, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद इस साइट पर आने के बाद आपको स्क्रॉल अप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पोर्टल दिखाई देगा, ये आप देख सकते हैं एडमिशन 2024 और 25। ठीक है, आपको सिंपल यहाँ पर टैप कर देना है। जब आप यहाँ पर टैप कर दोगे उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पीजी एडमिशन फॉर्म सेशन 24-25 और यूजी एडमिशन फॉर्म सेशन 24-25। ठीक है, और आप लोग अगर अपना यूजी में एडमिशन कराना चाहते हो बीए बीएससी बीकॉम मतलब अंडर ग्रेजुएशन कोर्स में, तो आपको यहाँ पर टैप करना है। और आप पीजी का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आप लोगों को यहाँ पर टैप करना होगा। ठीक है, अब यहाँ पर टैप करने से कुछ नहीं होगा। यहाँ पर आप लोग ऊपर देख सकते हैं Web Registration, यहाँ पर जब टैप करोगे तो यहाँ पर लिखा आएगा web registration for college PG first year. तो हमको पीजी का करना है तो हम यहाँ पर टैप करेंगे। जब हम यहाँ पर टैप करेंगे तो आपको इस तरह का फिर फॉर्म देखने को मिलेगा, इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ठीक है जी, अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या क्या कैसे फिल करना है। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर अपना नाम डालना है, ठीक है, एप्लीकेंट नेम, उसके बाद फादर्स नेम और मदर्स नेम। यहाँ पर आप लोगों को मिस्टर या फिर मिसेज का यूज़ नहीं करना नाम में आगे, जैसा आपका टेंथ की मार्कशीट में आपको एज इट इज़ वैसा ही यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ठीक है जी। अब यहाँ पर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दी, उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर डालना है, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड नंबर डालना है, उसके बाद यहाँ पर अपना कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पर आपको फिल करना होगा, ये आप देख सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पर ये फिल करना होगा। उसके बाद आपका परमानेंट एड्रेस आएगा, यहाँ पर आप लोगों को एड्रेस आ जाएगा, स्टेट आ जाएगी, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा और पिन कोड आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस पर आपको जाना है और यहाँ पर परमानेंट एड्रेस पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। दोनों सेम है तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है, दोनों एड्रेस सेम हो जाएंगे, या फिर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस अलग है तो उसको अलग रहने दीजिएगा और परमानेंट एड्रेस आप लोगों को अलग फिर करना होगा जो आपका होगा, ठीक है जी। और दोनों अगर सेम है आपके तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है, तो दोनों एड्रेस सेम हो जाएंगे, परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस आपके, ठीक है जी। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी दोनों जगह, और यहाँ पर आपको फिर पासवर्ड क्रिएट करना, पासवर्ड बनाना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो पासवर्ड बनाओगे आप लोग, काफ़ी लोग का पासवर्ड बनाने में दिक्कत होती है उन्हें, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है एटलीस्ट आपको आठ से बारह लेटर का पासवर्ड बनाना है, आठ से बारह का बनाना है, आठ से कम का नहीं हो और बारह से ज़्यादा का नहीं हो तो वैलिड इनवैलिड हो जाएगा वो, आपको फिर दोबारा से ये पूरा फॉर्म फिल करना होगा। अब यहाँ पर बनाने का तरीका क्या है, आपके पास जो एक इसमें लेटर रहेगा वो रहेगा स्मॉल लेटर, एक बड़ा रहेगा और एक संख्या रहेगी जीरो से नौ तक की और स्पेशल कैरेक्टर रहेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर छोटा ए है तो हमने मान के चलिए यहाँ पर बी ले लिया छोटा, उसके बाद यहाँ पर बड़ा बताया गया तो यहाँ पर मान के चलिए हमने जेड ले लिया, उसके बाद यहाँ पर न्यूमेरिकल संख्या बताई गई तो हमने मान के चलिए आठ कर लिया, और यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर में हमने मान के चलिए प्रतिशत कर लिया। तो इस तरह से ये आपका पासवर्ड हो जाएगा। अभी चार है तो चार का तो मान्य नहीं होगा, तो फिर हमें चार और लिखने होंगे। तो हमने मान के चलिए हमने यहाँ पर एट द रेट कर लिया, उसके बाद हमने यहाँ पर ए कर लिया, उसके बाद हमने यहाँ पर छोटा वाई कर लिया और फिर वन कर लिया। तो इस तरह से आठ लेटर का हो गया। इस तरह से आपको पासवर्ड क्रिएट करना होगा बेसिकली, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों ने अपना पासवर्ड क्रिएट कर दिया, उसके बाद यहाँ पर री एंटर पासवर्ड डालना होगा। उसके बाद आपको पता ही है यहाँ पर आपको कैप्चर कोड डालना होगा ये इमेज टेक्स्ट में, उसके बाद रजिस्टर नाउ पर क्लिक कर देना होगा और, और, और आपका फर्स्ट जो स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। इसके बाद करने के बाद मैं आपको बताता हूँ आगे का इंटरफेस क्या खुलने वाला है। और यहाँ पर आपको एक और चीज़ बता दूँ, जब भी आप अपना एड्रेस डालें, ठीक है, तो वहाँ पर एड्रेस में अपना पिताजी का नाम या फिर खुद का नाम ना मेंशन करें, एड्रेस में ओनली एड्रेस ही रहें, क्योंकि कोई कोई स्टूडेंट्स ऐसा होता है अपने पापा का नाम डाल देता है वहाँ पर, या फिर खुद का नाम डाल के फिर एड्रेस लिखता है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें, ओनली एड्रेस डालें, वहाँ पर ये मेंशन है, ठीक है जी। अब यहाँ पर अपना ये सब फिल कर लिया, उसके बाद हम यहाँ पर रजिस्टर नाउ पर टैप करेंगे।
तो गाइज़ आपको इस तरह का एक पॉपअप आएगा और वहाँ पे लिखा हुआ sign up registration completed successfully with registration और नंबर आपका आगे मेंशन होगा इस तरह से, ठीक है। आपको यहाँ पर ओके पर टैप कर देना है। उसके बाद आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों का इधर जो यहाँ पर मैंने हाइड कर रखा है, इधर आपका नाम आ जाएगा और रजिस्ट्रेशन संख्या भी आ जाएगी आपका, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, congratulation your step first process has been completed successfully, please complete all rest step for registration, your login detail are given below. यहाँ पर आप लोगों को दो चीज़ें दे दे रखी होंगी, आपको लॉगिन आईडी, फॉर्म नंबर, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड जो आपका होगा, जो आपके मोबाइल नंबर वगैरह पर भी सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पर मेंशन है send your mobile and email by yourself, ठीक है, मतलब वो सार्वजनिक नहीं होगा, आपकी ईमेल और टेक्स्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको आगे क्या करना है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को एक और ऑप्शन दिखाई देगा, क्लिक here to continue, ठीक है जी। आपको सिंपली फिर आगे के लिए यहाँ पर टैप कर देना है। जब आप यहाँ पर टैप कर दोगे उसके बाद आपको फिर सेकंड इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्टेप टू रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को ये फिल करना होगा। कैसे फिल करना होगा चलिए जानते हैं, समझते हैं। तो चलिए गाइज अब हम यहाँ पर ये ऑप्शन को फिल करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला आप लोगों का इनकम ग्रुप, ठीक है। अगर आप लोगों की जो इनकम है वो सालाना दो लाख से कम है तो फर्स्ट ऑप्शन को चूज़ करोगे, बिलो टू लाख पर एनम। अगर दो लाख से ढाई लाख के बीच है तो सेकंड वाला, दो लाख से आठ लाख के बीच है तो आप लोग थर्ड वाला, और फोर्थ ऑप्शन है आप लोगों का एबव एट लाख पर एनम। अगर आठ लाख से ज़्यादा सालाना इनकम है तो आप लोग फोर्थ वाले को चूज़ करेंगे, और इसमें नहीं आते आप लोग तो नन भी कर सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर जो जो फर्स्ट हो गया वो तो हो गया। सेकंड है आप लोगों का रिलीजन, ठीक है। तो अगर आप लोग हिंदू हैं तो हिंदू, मुस्लिम है तो मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिस्ट और जैन अदर जो भी हैं आप लोग अपने अनुसार फिल कर देंगे। मैरिटल स्टेटस आप लोग यहाँ पर फिल कर देंगे, मैरिड हो तो मैरिड, अनमैरिड हो तो अनमैरिड, ठीक है जी। यहाँ पर नेशनलिटी आप लोग भारतीय ही होंगे, ऑब्वियसली बात है, वो सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद डोमिसाइल स्टेट, जिस भी स्टेट से आप लोग आते हो वो सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। और फिर अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आप लोग फिल कर देंगे। अगर डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर नहीं है तो यहाँ पर आप लोग टाइप कर देंगे नन, ठीक है। ओनली यहाँ पर टाइप कर देंगे नन, इससे कोई दिक्कत होने नहीं वाली, ठीक है। उसके बाद आती है आप लोगों की कास्ट और कैटेगरी। तो आप जिस भी बैकग्राउंड से आते हो, जनरल या फिर ओबीसी, एससी या फिर एसटी, वो आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर देना अपने अनुसार। फिर उसका अगर कास्ट सर्टिफिकेट नंबर है तो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर देना, अगर नहीं है तो फिर आप लोग यहाँ पर नन टाइप कर देना, ठीक है जी। उसके बाद आप आता है आप लोगों का ऑप्शन माइनॉरिटी का, अगर आप लोग हैं तो यस कर देना, नहीं है तो फिर नहीं कर देना, ठीक है जी। अगर माइनॉरिटी सर्टिफिकेट नंबर है तो डाल देना, वरना आप लोग नन भी कर सकते हो। रिजर्वेशन यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, तो इसमें क्या है बेसिकली अगर आप लोग फ्रीडम फाइटर या फिर आर्मी डिफेंस से हो तो यस कर देना, अगर नहीं हो तो फिर यहाँ पर नन आप लोग सेलेक्ट कर देना। यहाँ पर नन का ऑप्शन लास्ट में दे रखा है, ठीक है जी। रिजर्वेशन कैटेगरी सर्टिफिकेट नंबर है तो वो डाल देना, नहीं है तो फिर इसको नन कर देना, ठीक है। यहाँ पर इसको नन कर देना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना, ठीक है। और फिर है अदर कैटेगरी, ठीक है। अगर यहाँ पर आप लोग ये दे रखा है रेजिडेंट ऑफ कश्मीर, वरना आप लोग नन कर सकते हो उसको, ठीक है। अदर कैटेगरी यहाँ पर डाल देना। स्पोर्ट कोटा से आते हो तो आप लोग यस कर देना, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर नो कर देना, ठीक है जी। क्लियर हो गई। वेटेज क्लेम, यहाँ पर अगर आप लोगों के पास एनसीसी, यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है, ठीक है। अगर आप लोगों के पास है तो इनको डाल के सर्टिफिकेट नंबर वगैरह यहाँ पर डाल देना, वरना इनको नन नन करते चले आना, ठीक है। यूनिवर्सिटी क्लेम, एनसीसी और एनसीसी, ठीक है, एनएसएस, ठीक है, स्काउटिंग, इस तरह से आप लोगों के जो सर्टिफिकेट हैं जो होते हैं आप लोग को पता ही होगा। अगर आप इनमें हो या फिर आप लोगों के पास हैं तो आप लोग यहाँ पर डाल सकते हो, अन्यथा इनको नन कर सकते हो, ठीक है जी। यहाँ पर आप लोगों का उसी के मसले में ये पूरा दे रखा है, ठीक है। To participate in national competition as a member of university team, ठीक है। अगर आप हो तो फिर डाल देना, अन्यथा फिर नन नन करते चले आना एंड तक, ठीक है जी। यहाँ पर भी आप लोगों का ये ऑप्शन हो गया। अब अदर डिटेल में आप लोगों के जो डिटेल आती है वो है A V C I D. अगर आप लोगों के पास अकेडमिक बैंक क्रेडिट है तो आप लोग यहाँ पर उसका नंबर डाल सकते हो, नहीं है तो फिर आप बना भी सकते हो डिजी लॉकर पर जाकर, और अगर नहीं है, नहीं बनाना चाहते तो फिर नन इसमें कर सकते हो, ठीक है जी। अब यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट अगर है तो डाल दो, वरना आप लोग नन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आता है आप लोगों का मीडियम एग्जामिनेशन, एग्ज़ाम किस लैंग्वेज में देना चाहते हो तो हिंदी कर दोगे, ठीक है जी। और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस या कम्युनिकेशन, अगर इंग्लिश है तो इंग्लिश, अगर हिंदी है तो इंग्लिश, जो भी आपको आते हो यहाँ पर दो ऑप्शन बेसिकली दे रखे हैं, ठीक है। तो आप लोग सेलेक्ट कर देना, ठीक है। बाकी मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी। कोई भी अगर दिक्कत परेशानी होती है तो मेरे को Instagram पर आकर मैसेज कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पर बता दूंगा, ठीक है। इसके बाद हम बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट की तरफ और फिर आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो जितनी भी डिटेल थी वो हमने फिल कर दी। अब हम नेक्स्ट पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आप लोग ये नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है ग्रीन कलर में, इस पर टैप कर सकते हो। उसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस आएगा वो आपके सामने होगा। प्लीज़ वेट, यहाँ पर एक दो सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग देख सकते हो स्टेप थ्री आप लोगों का यहाँ पर आ जाएगा। और स्टेप थ्री में क्या है बेसिकली आप लोगों का स्टेप थ्री है क्वालिफिकेशन डिटेल, योग्यता विवरण, वो यहाँ पर आपको डालना है, फिल करना है। अब इसको समझ लीजिए अच्छी तरीके से और फिल कर देना, ठीक है। यहाँ पर graduation, graduation from R M P S C university है, ठीक है, तो यस कर दो। अगर आपने किसी और यूनिवर्सिटी, अदर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी तो फिर आप लोग यहाँ पर नो कर दोगे, ठीक है। नो करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट वन का ऑप्शन भी मिलेगा, वो हम देखते हैं किस में क्या रहता है आगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने graduation R M P S C university से नहीं करी है तो फिर यहाँ पर आप लोग नन कर देना नेक्स्ट ऑप्शन में। अगर यहाँ पर आपने ग्रेजुएशन RMPSU से कंप्लीट करी है तो आप लोग यस कर देना। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर आप लोग ये कॉलेजेस के नाम दे रखे हैं, ठीक है। अगर आप लोगों ने करी है तो फिर अपना कॉलेज भी देख लेना, यहाँ पर सारे कॉलेज की लिस्ट है, ठीक है। अगर आपने ग्रेजुएशन RMPSU से नहीं करी तो फिर आप लोग नो कर दीजिएगा यहाँ पर, और जो सिलेक्ट वन है फिर वहाँ पर आपको कॉलेज नाम डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ओनली नन का ऑप्शन आएगा, आप लोग ओनली वही फिल कर दोगे बेसिकली, ठीक है। यहाँ पर जो थर्ड है वो है आप लोगों का ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी स्टेट, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर देखनी होगी। अगर आप लोगों ने उत्तर प्रदेश से की अपनी ग्रेजुएशन, मतलब उत्तर प्रदेश के किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो यस कर देंगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश। अगर किसी अदर यूनिवर्सिटी से की है, दिल्ली हो गई, बिहार हो गई, तो फिर आप लोग उसमें अदर्स में चले जाएंगे। जो अदर है उसमें सारी यूनिवर्सिटी आ जाएंगी उत्तर प्रदेश के अलावा, ठीक है। तो मान के चलिए हमने उत्तर प्रदेश से करी तो उत्तर प्रदेश हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया, ठीक है जी। क्लियर हो गए, तीनों ऑप्शन इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट में मैं आपको एक बार ब्रीफ में बता देता हूँ फिर से। फर्स्ट में अगर आप लोग येस करते हो वो तब करोगे जब आपने ग्रेजुएशन RMPSU से कंप्लीट की है, ठीक है, और वहाँ से की है तो सेकंड ऑप्शन में फिर अपने कॉलेज को फिल करोगे। अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन RMPSU से नहीं की, किसी और यूनिवर्सिटी किसी, किसी और यूनिवर्सिटी से की है, मान के दिल्ली यूनिवर्सिटी से, आगरा यूनिवर्सिटी, तो आप नो का ऑप्शन सेलेक्ट करोगे और सेकंड वाले में नन का कर दोगे, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी स्टेट, ठीक है, तो अगर आप लोगों ने किसी भी अपनी ग्रेजुएशन किसी भी उत्तर प्रदेश की यूनिवर्सिटी से की है तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश चूज़ करना, वरना अगर किसी और यूनिवर्सिटी से की है जो कि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत नहीं आती तो फिर आप लोग अदर की तरफ जा सकते हो, ठीक है जी। क्लियर हो गई ये वाली चीज़। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है वो है आप लोगों की हाई स्कूल, ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। High school, inter, graduation, post graduation हो या फिर आप लोग पीजी दोबारा कर रहे हो, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर फिल कर सकते हो, और अदर में आप कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है जी। तो क्लियर हो गई। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ बेसिकली यहाँ पर आपको किस तरह से ये चीज़ें फिल करनी है। अब जैसे मान के चलिए यहाँ पर आप लोगों को अपना बोर्ड यूनिवर्सिटी, जिस भी, जिस भी बोर्ड यूनिवर्सिटी से आप लोगों ने हाई स्कूल की है वो यहाँ पर फिल कर देना है। जैसे मान के चलिए यहाँ पर हम मोस्टली प्रेफर करेंगे उत्तर प्रदेश यूनिवर्सिटी वालों को, क्योंकि मोस्टली बच्चे वही होंगे यूपी वाले, ठीक है जी। और आपके अगर कोई भी यूनिवर्सिटी, यहाँ पर सभी यूनिवर्सिटी मेंशन है, उनके नाम यहाँ पर आ रहे हैं, आप लोग देख लेना। तो मान के चलिए हमने यहाँ पर, और अगर आप लोगों की यूनिवर्सिटी यहाँ पर नहीं है तो आप लोग यहाँ पर अदर भी कर सकते हैं, अगर बाहर से आपने की है तो ये अदर का भी ऑप्शन है, ठीक है जी। क्लियर हो गई। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे यूपी बोर्ड वाले स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया यूपी बोर्ड, ये आप देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पर सेलेक्ट किया UP board high school intermediate education Prayagraj, तो हमने ये सेलेक्ट कर लिया। और आप कुछ भी कर सकते हैं जिससे भी आपने अपने हाई स्कूल की हो, किस ईयर में पास करी है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है ईयर, ठीक है जी। क्लियर हो गई। अब यहाँ पर अपने हाई स्कूल का आपको रोल नंबर फिल करना होगा। अब यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स का ऑप्शन आ रहा है, तो मैक्सिमम मार्क्स वो है जैसे आपका जो हाई स्कूल की है वो टोटल 600 नंबर की है, ठीक है, तो यहाँ पर 600 आ जाएंगे। और यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन्ड मतलब जितने आपने प्राप्त किए, जैसे 600 में से आपने 500 प्राप्त किए तो आप लोगों को यहाँ पर 500 लिखने हैं। और यहाँ पर मैक्सिमम है, जैसे 600 में से आपने जितने प्राप्त किए वो यहाँ पर लिखने हैं, और जितने मैक्सिमम होते हैं, ठीक है, टोटल वो यहाँ पर आपको इस कॉलम में लिखना है मैक्सिमम मार्क्स में, ठीक है। ये दोनों लिखने के बाद ऑटोमेटिक आप लोगों की परसेंटेज यहाँ पर शो होने लग जाएगी। अब यहाँ पर सब्जेक्ट की बात आएगी, तो सब्जेक्ट में आप लोगों को जैसे मान के चलिए ये सिलेक्ट करना सब्जेक्ट। अब मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से। जैसे मान के चलिए आपके पास हाई स्कूल में इंग्लिश थी, ठीक है, तो जैसे आप लोगों ने इंग्लिश यहाँ पर करा इंग्लिश, उसके बाद आपने कॉमा कर दिया, ठीक है, ये कॉमा कर दिया यहाँ से, ये कॉमा लग गया, ठीक है। उसके बाद आपके पास हाई स्कूल में हिंदी थी तो आपने हिंदी कर दिया, उसके बाद कॉमा कर दिया। इस तरह से जितने भी सब्जेक्ट आपके पास हाई स्कूल में थे जिनके नंबर काउंट होते थे फाइनल रिजल्ट में, वो सभी सब्जेक्ट आपको को यहाँ पर मेंशन कर देने हैं, ठीक है जी, कॉमा कॉमा करके, और लास्ट में जो सब्जेक्ट बचे उसमें एंड लगा देना, ठीक है जी। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आपको इस तरह से हाई स्कूल के सब्जेक्ट को फिल कर देना है। सेम प्रोसेस आप लोगों का सेकंड कॉलम में है इंटरमीडिएट के लिए। यहाँ पर आप लोगों को बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी या फिर बोर्ड अपना सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद passing year, roll number, maximum, जैसे आप लोगों की जो इंटरमीडिएट है वो होती है 500 की, ठीक है, तो 500 यहाँ पर फिल कर देना है। जितने भी आए वो यहाँ पर फिल कर देना है। जैसे 500 में से 400 आए तो वो यहाँ पर फिल कर दिए, परसेंटेज आई जाएंगी। और यहाँ पर सेम वही प्रोसेस में सब्जेक्ट कॉमा करके सब्जेक्ट और लास्ट वाले में एंड करके कर देना फिल, ठीक है जी। सेम ऐसे इसमें ग्रेजुएशन में है, ठीक है। अब ग्रेजुएशन में देख लेते हैं, यहाँ पर आपको सभी कोर्स दे रखे होंगे। जैसे आपने बीए करी है तो आपको बीए पे टैप कर देना है, ठीक है जी। उसके बाद आप टैप कर दोगे थोड़ा सा लोड होगा। उसके बाद यूनिवर्सिटी पूछी जाएगी, पासिंग ईयर पूछी जाएगी, ग्रेजुएशन का रोल नंबर, फिर मैक्सिमम, मिनिमम, सॉरी ऑब्टेन्ड, फिर परसेंटेज और फिर ग्रेजुएशन में जो भी सब्जेक्ट रहे हों। तो जैसा कि गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग फिर यूनिवर्सिटी अपनी सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद सेम वही प्रोसेस है आप लोगों का, ईयर, रोल नंबर, मैक्सिमम, जैसे ग्रेजुएशन आप लोगों की जितने भी नंबर की थी टोटल तीनों ईयर मिलाकर जैसे 1800 थे, ठीक है, तो उसमें यहाँ पर ये फिल कर देना और 1800 में से जितने भी प्राप्त हुए वो इस कॉलम में फिल कर देना, परसेंटेज यहाँ पर आ जाएंगे और सब्जेक्ट वही डाल देना। जैसे आपके पास इंग्लिश थी, उसके बाद आपके पास हिंदी थी, उसके बाद आपके पास जियोग्राफी थी, और उसके बाद आपके पास या तो तीन सब्जेक्ट होंगे या फिर चार होंगे, होम साइंस थी मान के चलिए। तो इस तरह से ये कॉमा लगा के सारे सब्जेक्ट यहाँ पर फिल कर देना। जो एंड वाले सब्जेक्ट से आगे पहले बीच में एंड लगा देना, ठीक है जी। इतना आपको तो पता ही होगा बेसिक, बेसिकली। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आप लोग हैं तो यहाँ पर डिटेल फिल कर सकते हैं, वही प्रोसेस है, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं हम अदर का, ठीक है। अगर अदर भी आप लोग कुछ किए हुए हो तो वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, D L Ed, B Ed, ठीक है, और B L L B third year जो भी आप किए हो इन तीनों में से वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। और सेम वही प्रोसेस यहाँ पर रहने वाला है आप लोगों का इसमें, ठीक है जी।
यूनिवर्सिटी, फिर passing year, roll number, maximum obtain और परसेंटेज और सब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद ग्रेजुएशन के यहाँ पर स्पेशली ग्रेजुएशन के यहाँ पर पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसमें क्या है। तो फर्स्ट में आप लोगों के यहाँ पर सब्जेक्ट दे रखे होंगे सब। आप लोगों के पास ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट थे, मान के चलिए आपके पास इकोनॉमिक्स थी तो आपने इकोनॉमिक्स यहाँ पर चूज़ कर ली। उसके बाद थोड़ा सा साइड ये लोड होगी, इसलिए मैं बार बार करके नहीं दिखाऊंगा, आप लोगों को ब्रीफ में यहाँ पर समझा दूंगा, ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों का यूजी का फर्स्ट सब्जेक्ट को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और यहाँ पर जो मैक्सिमम वैल्यू है उसके मतलब कितने नंबर आए वो लिख देने हैं, ठीक है, उस सब्जेक्ट में टोटल और कितने में से आए वो यहाँ पर ऑब्टेन लिख, लिख देने, परसेंटेज यहाँ पर ऑटोमेटिक उस सब्जेक्ट की आई जाएगी, ठीक है। यहाँ पर यूजी सब्जेक्ट टू हो जाएगा और यहाँ पर थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर तीन ही सब्जेक्ट दे रखे हैं तो आप लोग देख लेना, आप लोगों के पास चार हो तो अपने जो मेन सब्जेक्ट रहेंगे तीन वो यहाँ पर डाल देना, क्योंकि ये जो फॉर्म है बेसिकली एनईपी के तहत वाला है, जो कि मेजर सब्जेक्ट होते हैं तीन, उसी के हिसाब से उन्होंने यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग सारी डिटेल फिल कर दोगे, उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। तो चलिए पहले मैं फॉर्म को फिल कर देता हूँ, फिर आपको आगे का स्टेप बताता हूँ। तो गाइस फाइनली हम लोगों ने इस स्टेप को भी कम्प्लीटली फिल कर दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर टैप करेंगे, उसके बाद जो इंटरफेस देखने को मिलेगा वो मे बी पेमेंट का होगा, ठीक है, वो देखते हैं हम। थोड़ा सा लोड होगा ये, उसके बाद देखते हैं क्या होता है आगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो फाइनली यहाँ पर एक और स्टेप आ चुका है, वो है आप लोगों का अपलोड फोटो एंड साइंस है, सिग्नेचर्स, ठीक है जी। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखना आप लोग, फर्स्ट में क्या है आप लोगों का सिलेक्ट फ़ोटो, ठीक है। जो फोटो की फाइल होनी चाहिए वो दस के बी से लेकर सौ के बी के बीच होनी चाहिए, दस के बी से लेकर सौ के बी के बीच होना चाहिए फ़ोटो का, ठीक है जी। अब यहाँ पर जो साइन है आप लोगों के वो है आप लोगों के दस के बी से लेकर बीस के बी के बीच होने चाहिए, तभी अपलोड होंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको अपलोड करते हैं। तो गाइज़ अब हमने यहाँ पर फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर दिया है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, चूज़ फाइल पर जाकर फ़ोटो सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद फिर चूज़ कर अपने सिग्नेचर को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद जब सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर आकर अपलोड पर टैप कर देना होगा, फिर साइन को चूज़ कर कर यहाँ पर अपलोड वाले सेशन पे या पोर्टल पर टैप कर देना होगा बटन पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के व्यू, फोटो और सिग्नेचर आ जाएंगे, ठीक है जी। उसके बाद फिर आपको कुछ नहीं करना, सिंपली यहाँ पर अपलोड एंड नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सिंपली आपको इस पर टैप कर देना है। तो गाइज़ जैसे ही आप लोग स्टेप फोर को कंप्लीट करोगे उसके बाद आप लोगों को स्टेप फाइव आ जाएगा, ठीक है। आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, वेलकम और फिर आपका उसके नीचे नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। उसके बाद महत्वपूर्ण निर्देश न्यू एप्लीकेंट यहाँ पर लिखा हुआ होगा, ठीक है। वेब लिंक ये रहे, आप लोग जो भी फिल किए हो वो आप चेकआउट कर सकते हो, पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हो। स्टेप फाइव में जो है व्यू डिटेल करके आप लोग click here to view your detail download कर सकते हो पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो फीस है बेसिकली वो हम बता देते हैं।
ये आप लोग देख सकते हैं click here to make online payment, but ये तब तक नहीं होगा जब तक कि आप अपना कोर्स सेलेक्ट नहीं कर लोगे। अब देखो यहाँ पर कोर्स दे रखे हैं सारे। अब यहाँ पर बता दूँ एल एल एम और एम एड का नहीं होगा, इनके अलग से Web Registration होंगे और जिसका नहीं है उनके अलग से होंगे, ये मान के चलिए, ठीक है। अब यहाँ पर सारे कोर्स अवेलेबल हैं, आप लोग देख सकते हैं। फर्स्ट है आप लोगों का बी पी एड, ठीक है। उसके बाद है फर्स्ट ये थ्री ज़ीरो वन में L L B third year, M A drawing painting, M A economics education, English geography, Hindi, ठीक है। ये आप लोगों का म्यूज़िक से रिलेटेड आ गया, ठीक है। हिस्ट्री, होम साइंस, ये जितने भी कोर्सेज आप लोग देख लेना, जिस भी सब्जेक्ट से आपको अपनी पीजी करनी है वो देख लेना। और ये सब करने से पहले एक मेरी वीडियो और है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा पीजी और एम एड करके, वो भी देख लेना, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। अब जैसे मान के लिए आपने कुछ भी सिलेक्ट करना है, कोई सा भी कोर्स को सिलेक्ट करना है, तो उस पर हम सिंपली जैसे मान के चलिए हमें एम ए हिस्ट्री से करना है, तो हमने ये यहाँ पर टैप कर देंगे इस तरह से, ठीक है। जब हम यहाँ पर टैप कर देंगे तो ये कोर्स सेलेक्ट हो जाएगा। वैसे नहीं, आप डबल टैप करोगे तो वो डबल कोर्स हो जाएंगे सेलेक्ट, वो एक ही रहेगा, ठीक है। आपको एक ही सिलेक्ट करना होगा। अब जैसे मान के चलिए आपने एक कोर्स को सेलेक्ट कर दिया, एम ए जियोग्राफी कर दिया एग्जाम्पल के लिए, फिर आपको ऊपर आकर यहाँ पर click here to make online payment वाले सेशन पर टैप करना होगा। उसके बाद आप पेमेंट करोगे, ठीक है। तो फटाफट मैं कोर्स को सिलेक्ट करके और फिर पेमेंट करके दिखाता हूँ आप लोगों को। तो जैसे कि गाइज़ आप लोगों के जब कोर्स सेलेक्ट कर लोगे उसके बाद आप लोगों को ऊपर नाम आ जाएगा और तीन सौ रुपये बैंक चार्जेस यहाँ पे लिखा हुआ आएगा एन आई आर में, ठीक है जी। तो आप लोगों को ये पेमेंट करना होगा। तो सिंपली क्लिक here, ठीक है जी, आप लोगों को simply click here to make online payment पर टैप करना होगा। जब आप यहाँ पर टैप कर देंगे तो आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाएंगे, आपको किस तरह से पेमेंट करना है, ठीक है जी। कार्ड से करना है, नेट बैंकिंग से करना है, जैसा भी करना है आप लोग कर सकते हैं। तो गाइस फाइनली हम लोगों ने तीन सौ रुपये जो थे Web Registration करने के चार्जेस, हमने इसको अपने डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर दिया, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्टेटस में सारे कंप्लीट आ चुके हैं, ग्रीन सिग्नल आप लोग देख सकते हो। फर्स्ट स्टेप को हमने कंप्लीट कर लिया, सेकंड को कर लिया, थर्ड को कर लिया, फिफ्थ को कर लिया और ये हमने सब कंप्लीट कर लिया, ठीक है। यहाँ से आप लोग अपना जो फॉर्म का प्रिंट आउट है वो निकाल सकते हो टैप कर कर, ठीक है। इसके बाद जो आपने अपनी जो फीस जो आप लोगों ने की है तीन सौ रुपये, उसकी स्लिप यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो प्रिंट करके, इस पर टैप करके, ठीक है। यहाँ से फॉर्म की डिटेल वगैरह प्रिंट आउट ले सकते हो यहाँ पर फीस का, ठीक है जी। तो ये कंप्लीट प्रोसेस था जो मैंने आपको बता दिया। पर एक और चीज़ बताना चाहूँगा, अगर अभी भी आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है, ठीक है, तो मेरे को Instagram पर आप लोग मैसेज कर देना, मैं आपको वहाँ पर आंसर कर दूँगा, या फिर यहाँ पर कमेंट करके पूछ लेना, मैं यहाँ पर कमेंट में भी आपको आंसर कर दूंगा। अब यहाँ पर एक और चीज़ बता दूँ, RMPSU से आप किसी भी कोर्स में एनरोल्ड हो तो आपके एडमिशन से लेकर आपके कोर्स एंडिंग तक, ठीक है, फाइनल तक आप लोगों को जितनी भी इन्फॉर्मेशन गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको दूंगा। तो हमारे यूट्यूब चैनल को, ठीक है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना हर अपडेट के लिए, ठीक है जी। और यहाँ पर एक और चीज़ बता दूँ, Telegram ग्रुप और चैनल है हमारे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इन सभी जुड़ जाना, क्योंकि छोटी मोटी अपडेट हम वहीं पर देते रहते हैं। तो आप लोग यहाँ पर जुड़ जाओगे तो आप लोगों के लिए फ़ायदा रहेगा, ठीक है। अगर आप भी एक स्टूडेंट्स हो और RMPSU से किसी ना किसी कोर्स में एनरोल लो तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप वगैरह चैनल से भी जुड़ जाना, ठीक है। और यही था वीडियो में, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन क्वेरी हो मेरे को Instagram में मैसेज करके पूछ लेना। अगर वीडियो यहाँ तक देखे अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर जाना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब तो कर ही दोगे पता ही है, ठीक है। और एक प्यारा सा कमेंट करके भी जा सकते हो अगर वीडियो हेल्पफुल और अच्छी लगी है तो, ठीक है जी। तो चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए टेक केयर, बाय।